जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, अंकों का अपना एक गणित है, अपना एक महत्व है। मैं हर दफ़े कहता हूँ, हर बार कहता हूँ कि अंक जो हैं वो मानव जीवन के साथ जुड़े हुए हैं। कई लोग सवाल पूछते हैं कि मैं इतने सारे नंबर्स बताता हूँ तो इसमें से कौन सा करना ये समझ में नहीं आता। तो मैं आपको बता दूँ कि हर व्यक्ति का अपना एक अंक होता है और कुछ अंक ऐसे होते हैं कि जो अंक हर जगह इस्तेमाल किए जा सकते हैं। जैसे मैं कहता हूँ नौ दो सात, यदि आप इसको इस तरह से फील करके कहेंगे कि जो नौ अंक है वो नौ ग्रहों का है और जो सत्ताईस अंक है वो सत्ताईस नक्षत्र का है, तो इसको आप नौ दो सात ना कह के नौ सत्ताईस कहेंगे। तो इसका अपना एक पावर है। जब आप फील करेंगे तो नौ ग्रह और सत्ताईस नक्षत्रों में आपकी जो मन की भावना है वो पहुंचेगी और इससे आपका काम बनेगा। देखिए, मैंने कई वीडियो में बताया है, फिर आपको बता दूं एक बार कि आपके जो मन की भावना है जब वो प्रबल हो जाती है तो जब वो प्रबल भावना होती है उसी से एक शक्ति पैदा होती है, उसी से संकल्प पैदा होता है और उसी से संसार के सारे कार्य संपूर्ण होते हैं। तो सबसे पहले खुद में बिलीव कीजिए, खुद में विश्वास कीजिए और उसके बाद में आप किसी भी कार्य को हाथ में लें, आप देखेंगे कि आपको उस कार्य में जितना समय लगना चाहिए था उससे जल्दी वो कार्य आपका संपन्न हो जाएगा और जितनी मात्रा में होना चाहिए था उससे अधिक मात्रा में आपको सफलता मिलेगी। संसार में आपके अलावा दूसरा कोई भी आपको विजेता नहीं बना सकता है। तो खुद पर भरोसा रखिए, खुद पर भरोसा रखिए और जो मैं उपाय कहता हूँ या जिस उपाय में आपको संपूर्ण भरोसा बैठता है, विश्वास बैठता है, आस्था बैठती है, श्रद्धा बैठती है, उस उपाय को करें और देखें फिर कैसे आपको सफलता नहीं मिलती। संसार में कोई ऐसी ताकत नहीं है कि यदि संपूर्ण विश्वास के साथ में कोई कार्य किया जाए और उसमें आपको सफलता न प्राप्त हो, आपको 110% सफलता मिलेगी। तो ऐसा ही एक अंक आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि यदि आपको पैसों की बहुत ही अत्यंत आवश्यकता हो गई हो और इस नंबर को यदि आप बोलते हैं तो आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं से कोई ना कोई व्यक्ति आएगा और आपकी मदद करके जाएगा। कई लोगों को इसका लाभ हुआ है।
लेकिन वही बात है, संपूर्ण विश्वास रखिए, भरोसा रखिए और फिर इसका इस्तेमाल कीजिए। तो दोस्तों, यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिनके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, तंत्र, मंत्र, टोने टोटके, व्रत, त्यौहार, पूजा विधि इत्यादि के बारे में भी जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इस तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी चैनल के माध्यम से इसी तरह की जानकारी आपको देते रहेंगे। दोस्तों, आज जो मैं आपको अंक बताने जा रहा हूँ, जो नंबर्स बताने जा रहा हूँ, ये नंबर भी बहुत पावरफुल हैं, बहुत शक्तिशाली हैं। सभी नंबर अपने आप में शक्तिशाली हैं, पावरफुल हैं। इन नंबर्स का कैसे सेटिंग बिठाना, किस तरह से अपने मन के भाव को इन नंबर्स के साथ में जोड़ देना, ये आपका काम है। मैं आपको नंबर देता हूँ, मैं आपको रास्ता बताता हूँ, उस रास्ते पर चलना ये आपका काम है। तो मैं आपको जो नंबर बताता हूँ, इस नंबर को आप बोलें जब कभी भी आपको पैसों की अत्यधिक आवश्यकता हो गई हो, ऐसी स्थिति आ गई हो कि आपने सभी जगह प्रयत्न कर लिए हों, सभी जगह आपने हाथ पैर मार लिए हों और आपका काम न हुआ हो, ऐसे समय पर उस परमपिता परमेश्वर को एक बार याद कर लेना। संपूर्ण मन से, संपूर्ण दिल से, श्रद्धा के साथ एक बार उसको याद करना और आपके जो ज़रूरत है वो उसे बता देना कि आपकी यह ज़रूरत है। वहाँ से एक शक्ति एक्टिवेट होगी जो आपका कार्य करेगी। इसी के साथ साथ जो मैं नंबर बता रहा हूँ, यह नंबर बोलना, आपको नंबर बोलना है दो। दो जो नंबर है वो चंद्रमा का नंबर है। चंद्रमा जो है वो मन पर असर करता है। जब आप ये बोलेंगे तो आपने जितने लोगों से कहा होगा उसमें से किसी न किसी के मन में ये नंबर इतना प्रभाव करेगा कि वो हिल जाएगा। आपको दो दफ़े बोलना है, दो दो, अलग अलग बोलना है, दो दो, बाईस नहीं बोलना है, दो दो और सात बोलना है। सात बहुत ही लकी नंबर है, जिस किसी व्यक्ति के पास होता है उसका काम निकाल देता है। तो आपको बोलना है दो दो सात। इसके बाद आपको इसमें जोड़ देना है नौ सत्ताईस। देखिए नंबर इस तरह से आपको बोलना है दो दो सात नौ सत्ताईस, इस तरह से आपको बोलना है। पहले जो दो हैं वो मन के हैं, सात लकी नंबर है, नौ जो नंबर है वो नौ ग्रह का नंबर है, सत्ताईस जो है वो सत्ताईस नक्षत्रों का नंबर है। अब संसार में कुछ भी बाकी नहीं बचा। संपूर्ण श्रद्धा के साथ परमपिता परमेश्वर को याद करके ये नंबर बोल दीजिए, आप देखेंगे कुछ ही घंटों के अंदर अंदर आपको मदद मिल जाएगी, आपका कार्य हो जाएगा। संपूर्ण श्रद्धा के साथ एक बार इसे कीजिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।